जमीन के बदले नौकरी घोटाले में लालू परिवार का एक और सदस्य फंसता हुआ दिख रहा है। जी हां, लालू राबड़ी की पांचवी संतान hema yadav का नाम भी सीबीआई ने इस केस में डाल दिया है। नया चार्जशीट दाखिल किया गया है जिसमें hema yadav को भी अब अभियुक्त बनाया गया है। इसके पहले आपको याद होगा कि lalu yadav, rabridevi, अमित कात्याल जैसे लोग इसमें शामिल थे, लेकिन अब hema yadav का नाम और उनकी बड़ी बहन मीसा भारती का भी नाम इसमें है, लेकिन नया नाम hema yadav का आया है। तो आपको हम बताते हैं कि hema yadav का नाम आखिर आया क्यों। देखिए, आखिरकार lalu yadav की बेटी मीसा भारती और hema yadav के अलावा rabridevi को चार्जशीट में अभियुक्त बनाया गया है। दरअसल ED और सीबीआई दोनों का यह कहना है कि lalu yadav ने 2004 से 2009 के बीच जब वो रेल मंत्री थे उस समय नौकरी देकर रेलवे के ग्रुप डी में भर्ती कराया गया था और ये पूरा प्रक्रिया जो है वो जुबानी रहा, बगैर किसी विज्ञापन, इंटरव्यू और परीक्षा के सीधे नौकरी दे दी गई। रेलवे के देश भर के डिवीजन में बड़े पैमाने पर ऐसी बहाली की गई थी और अब ED और सीबीआई के द्वारा इस मामले का जो उजागर किया गया है, दोनों एजेंसियों का आरोप है कि ऐसे व्यक्ति को रेलवे में बिना कागज प्रक्रिया के नौकरी दी गई जिनके सगे संबंधियों ने अपनी जमीन लालू परिवार के नाम रजिस्ट्री कर दी थी। नौकरी पाने वाले के सगे संबंधी अपनी जमीन rabridevi, मीसा भारती और कुछ जमीन जो है वो hema yadav के नाम पर भी किया गया था। ये बात सीबीआई को नया पता चला है, जिसके बाद इस मामले में अब hema yadav पर भी कार्रवाई हो सकता है, क्योंकि उन्हें उन्हें भी अभियुक्त बना दिया गया है। दरअसल lalu yadav के साथ साथ rabridevi, tejashwiyadav, मीसा भारती पहले से ही इस मामले में अभियुक्त हैं। ED ने जो ताजा जो ताजा चार्जशीट दाखिल किया है उसमें hema yadav का नाम भी अब डाल दिया गया है, जो कि लालू लालू और राबड़ी की पांचवी संतान है। उनकी शादी राजनीतिक परिवार में हुई। उनकी पति उनके पति का नाम विनीत यादव है। वे मूल रूप से हरियाणा के रेवड़ी के रहने वाले हैं, लेकिन अब एनसीआर में रहते हैं। तो विनीत भी राजनीति करते हैं, लेकिन किसी बड़े पद पर नहीं है। तो ये बड़ा खुलासा किया गया है, इसमें hema yadav को अभियुक्त बनाया गया है। आप समझिए इस बात को कि करीब डेढ़ साल पहले सीबीआई ने रेलवे में खलासी काम करने वाले हृदयानंद चौधरी नाम के व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया था। हृदयानंद चौधरी को lalu yadav ने रेल मंत्री रहते बिना किसी कागज और प्रक्रिया के नौकरी दिया था। उसके बाद भोले यादव की गिरफ्तारी हुई। कई बार lalu yadav से भी पूछताछ हो चुकी है। सीबीआई कई दफा lalu yadav के आवासों पर ठिकाना मारा, के ठिकानों पर छापेमारी की गई है। तो कई ऐसे मसले हैं जिसके बाद यह मामला अब तूर पकड़ते जा रहा है। अब देखिए, इस पर राजद जो है वो बेहद भड़की हुई है। राजद के सांसद, राज्यसभा सदस्य मनोज झा जो हैं वे कह रहे हैं कि मनोज झा ने एक न्यूज एजेंसी से बात करते हुए ये बातें कही हैं कि हम जान रहे हैं कि आप समन पर समन दीजिएगा, लेकिन आपकी ये बदले की राजनीति जल्दी खत्म होने जा रही है। मैं आगाह कर रहा हूं नरेंद्र Modi को, सत्ता का चरित्र है, हमेशा साथ नहीं रहती। कल को आपको बड़े चक्कर काटने पड़ेंगे ED, सीबीआई और आईटी के। ये बातें मनोज झा ने कहा है। एक, एक तरह से कहिए तो प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi को धमकी दिया गया है। जिस लिहाजे में बातें कही गई हैं, इसे ऐसा ही प्रतीत होता है कि राजद पूरी तरीके से बौखला गई है। मनोज झा ने साफ नरेंद्र Modi को धमकाया है कि सत्ता अगर आपका कल दिन गया तो फिर आपको भी ED, सीबीआई और आईटी के दफ्तरों का चक्कर काटना पड़ सकता है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। मेरा नाम उदित तारन है। बहुत बहुत शुक्रिया।